आगे बढ़ेंगे बात करेंगे बाड मेर की जहां पर देर शाम पहुंचे पाइलिट ने जनसभा में बीजेपी किस सवा साल को जम करकोसा राउल गांदी को राश्ट्री अध्याक्ष बनाने के पूर में अशोक गहलोत और दिगविजसिंग के बयान का समर्तन भी कर दिया उन्होंने भवरलाल शर्मा को वापस पार्थी में शामिल करने की सवाल पर कहा कि उन्होंने राज्ट्री अध्याक्ष से मिलकर खेद प्रकट किया है और लिखित में खेद पत्र दिया है देखे उन्होंने कौंगेस अध्यक्षा से और राउल गांदी जी से खेद प्रकट किया था अपने वैवार के उपर और लिखित रूप से उन्होंने कहा था कि मुझे खेद है कि इस प्रकार के इखटना हुई थी और उसको कौंगेस अला कमाने इस विकार किया है और कहा है कि अब आप समर्पित रूप से कौंगेस पार्टी के लिए काम करें और अकिल भाते कौंगेस कमिटी ने आज ही मुझे सूचित किया है कि उनको उनके सिस्पेंशन को रिवोब करकर उनको आगे काम करने का मौकत अब आपका क्या कहना आशू गलो जी ने उससे पहले दिगवेजे शिंग आपका क्या कहना वो रहूल गांदी जी आज कौंगेस पाद्धिक्ष है और सभी कारे करता चाहते हैं कि उनके नित्युत में हम लोग काम करें पिषले कई वर्षों से वो कौंगेस के लिए बाड़े कंद्रने होगा लेकिन राहूल जी के नित्युत में ही हम लोगों को